नमस्कार, मैं हूँ Deep from oud Arabia. Actually मैं ये वीडियो करना नहीं चाहता था। मैंने किसी का यूट्यूब पे वीडियो देखा था, उन्होंने हमारा एक प्रोडक्ट ख़रीदा था जिसका नाम है बखूर। दरअसल उसके बारे में उन्होंने गलत जानकारी दे रखी है, जिसकी वजह से हमारे पास यहाँ पर क्लाइंट आते हैं और उसे उसी तरीके से यूज़ कर रहे थे जिस तरीके से वीडियो के अंदर बताया गया है, और वो यहाँ पर आके हमसे बोल रहे थे कि आपका प्रोडक्ट काम नहीं कर रहा है। तो खैर चलिए मैं बताता हूँ आपको कि वो यूज़ कैसे करना है। उन्होंने वहाँ पर थोड़ा सा गलत डिस्क्राइब कर रखा था, तो मुझे लगा शायद मुझे इसे करके आप, आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, बिकॉज़ कि होता क्या है कि कुछ लोग सिर्फ सुनने के बाद और कॉन्सेप्ट को समझते नहीं क्या है क्या नहीं, और वीडियोस बना देते हैं उनके। ठीक है, आपके फॉलोवर्स हैं, आपके लोग आपको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, तो प्लीज़ मैं तो इतना कहूँगा कि यार गलत वीडियोज़ ना डालें। अगर आपको प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो प्लीज़ ऐसा ना करें। तो मैं बताता हूँ उन्होंने यहाँ पर क्या गलती कर रखी है जिसकी वजह से क्लाइंट के साथ प्रॉब्लम आ रही है। ये वो बखूर कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर आपको मिल जाता है एक नाइसली प्यारा सा मुबकरा, इसको बोलते हैं मुबकरा, और इसके अंदर होता है साथ में एक दखून, इसे दखून बोलते हैं। इसके अंदर होती है ऊदवुड, और साथ में इसके मिलता है आपको चारकोल। दो चारकोल्स मिलती हैं, ये मैजिकल चारकोल्स होती है, बाहर भी आपको इजीली उपलब्ध हो जाती हैं, बाहर भी आपको आसानी से मिल जाती हैं। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ तक उन्होंने बहुत सही बताया है कि आपको लेना है, जैसे कि ये है मुबकरा, ये मैनुअल भी आता है और इलेक्ट्रिक भी आता है। अभी मैं आपको मैनुअल का कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ क्योंकि उन्होंने मैनुअल के ऊपर ही यहाँ पर गलत वीडियो बना रखा है। अब हमने क्या करना होता है, ये जो चारकोल होती है ये हम चारकोल ले लेते हैं और इसको बर्न कर लेना है। बर्न करने के बाद इसको आपको अंदर रखना है ऐसे। अब अंदर रखना है आपको साइड में, से दिस, एक साइड में रखना है। अब उन्होंने बताया है कि बर्न करने के बाद इसको, ये जो यानी कि इसमें ऊदवुड होती है, मैं दिखाता हूँ आपको। सपोज लाइक मैं इसमें से ऊदवुड ले लेता हूँ, ये है ऊदवुड, ये मुझे जस्ट इतना सा लेना है, मैं बता रहा हूँ आपको, लाइक दिस मच, इतना सा आपको ये यूज़ करना है। और इसको करना क्या होता है, इसके दखून के साइड में रखना होता है। If can see here, मैंने डिस्टेंस रखा हुआ है, मैं आपको ऐसे नहीं दिखा पा रहा, प्लीज़ अगर आप देख रहे हैं, ये इतने डिस्टेंस में आपको रखनी है, जहाँ पर मेरा इन, इन दोनों में स्पेस होना चाहिए। सी दिस, अगर आपको दिखाई दे रहा है, इसमें स्पेस होना चाहिए। तो होता क्या है कि चारकोल की हीट से जो दखून है, यानी कि ऊदवुड जो है, चारकोल की हीट से फ्रेगरेंस को जनरेट करती है। बट उन सर ने यहाँ पर बताया है कि इस चारकोल के ऊपर ये जो दखून है, यानी कि जो ये फ्रेगरेंस है, इसको इसके ऊपर चूरा करके डाल देना है। अब अगर आप चारकोल के ऊपर इसको बर्न करके डाल दोगे, यानी कि इसको चूरा करके डाल दोगे, तो ये कोयला बन जाएगा। ये पाँच से दस सेकंड बाद, यानी कि एक मिनट बाद आपको फ्रेगरेंस नहीं देगा। अब कॉन्सेप्ट क्या है कि आपको जो दखून रखनी है, यानी कि जो ऊदवुड रखनी है, ये वाली, ये आपको रखनी होती है जस्ट इसके साइड में, यानी कि ये चारकोल है, सी दिस, चारकोल को आपने साइड में रख लिया ऐसे, और इसके साथ जो ये ऊदवुड है ये आप रखते हैं इसके साइड में, लाइक सी दिस, ऐसे आपको रखनी है।
अब उन सर ने क्या बता रखा है कि आपको जो ये ऊद वुड है, ये इसके ऊपर डाल देनी है चूरा करके। अब जब आप जलते हुए चारकोल के ऊपर इसको डाल देते हैं तो आपके साथ प्रॉब्लम क्या आता है कि ये बर्न हो जाता है, जलने लग जाता है, फ्रेग्रेंस नहीं देगा ये आपको। अब ये पाँच पाँच मिनट तो शायद मैं ज़्यादा कहूँगा, एक से दो मिनट के बाद ये बिल्कुल जल जाएगा, बर्न हो जाएगा और एक लकड़ी लकड़ी जैसे जलती है ना, वैसे स्मेल आने लगेगी। तो कॉन्सेप्ट क्या है, हमें इसकी फ्रेग्रेंस चाहिए चार से पाँच पाँच से छः घंटे के लिए। अब आपने क्या आपने क्या डिस्क्राइब किया है कि आपने चारकोल के ऊपर इसे रख दिया और ये जल गया, ये बंद हो गया, तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है। तो प्लीज़ आप जब भी इसको यूज़ करें, यानी कि ये जो हमारा बखूर होता है, इसको पूरे कॉन्सेप्ट को बखूर बोलते हैं। इस अंदर आपको तीन तरह की फ्रेग्रेंसेस मिलती हैं, जैसे कि आप हमारे यहाँ जो बड़ा फेमस जो हमारा हॉट सेलिंग है वो है ऊदमाल, ऊद शेख, अल बहार। तो इनमें से ऊद ऊदमाल सबसे ज़्यादा बिकता है, वो थोड़ी लकड़ी की लकड़ी की तरह दिखाई देती है। तो इसीलिए मेरा ये वीडियो करने का रीज़न था, बाकी मैं इस, इस, इस रीज़न पे वीडियो नहीं बनाना चाहता था, क्योंकि उन्होंने क्लाइंट को बहुत ज़्यादा गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है। उनके वीडियोस लोग देखकर हमारे स्टोर में आते हैं और कहते हैं आपका प्रोडक्ट काम नहीं कर रहा। प्रोडक्ट सर काम कैसे करेगा, आप जब उसे गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो काम तो कर ही नहीं सकता वो, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट है वो कोयला यानी कि जो ये चारकोल है इसे बर्न करना है और बर्न करने के बाद ये जो दखून ऊद वुड है ये इसके साइड में रख देनी है, लाइक this, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, इतने डिस्टेंस में आपको रख देनी है। अब अगर आप इसके ऊपर इसे ऐसे रख देंगे लाइक this, तो ये जो ये जो कॉन्सेप्ट है ये काम नहीं करेगा। तो प्लीज़ मैं जितने भी ये लोग वीडियोस बना रहे हैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि गलत वीडियो ना बनाएं, गलत डिस्क्राइब ना करें, इससे प्रॉब्लम्स आती है। क्लाइंट्स आपकी वीडियोस देखते हैं, फिर वो वैसे फॉलो करने लगते हैं और फिर रिजल्ट नहीं आते। दखून आपको इसके साइड में रखनी है, यानी कि ऊदवुड जो भी आपकी फ्रेग्रेंस होगी वो कोयले के साइड में रखनी है, चारकोल के साइड में रखनी है, थोड़ा सा डिस्टेंस देना है उसको, ताकि कोयले की हीट से चारकोल की फ्रेग्रेंस जनरेट हो। जलाना नहीं है, उसको हीट प्रोवाइड करनी है। यही कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रिक बर्नर का भी होता है, आप उसे प्लग इन करते हैं, उसके ऊपर ऊदवुड रख देते हैं। तो ऐसे आपको ये इस्तेमाल करना है। अगर आप इसे ऐसे इस्तेमाल करेंगे तो आपके यहाँ पर जो फ्रेग्रेंस है वो चार चार घंटे भी आएगी, छः छः घंटे भी आएगी, आठ आठ घंटे भी आएगी, पूरे पूरे दिन आएगी। क्योंकि DUBAI के अंदर कॉन्सेप्ट क्या होता है, वो इसे ऐसे ही बर्न करते हैं और अपने बॉडी के अंदर इस तरीके से फ्रेग्रेंसेस को लेते हैं, जिसकी वजह से वो पूरे पूरे दिन महकते रहते हैं। अब जब आप ऊपर डाल देते हैं तो उसका एसेंस बर्न नहीं होता, वो पूरा बर्न हो रहा होता है। जब आप इसके साइड में रखते हैं तो एसेंस निकलता है, हीट होके एसेंस निकलता है। तो हमें एसेंस चाहिए, हमें बंद नहीं करना है उसे। तो आप दोबारा से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जब भी आप इसे इस्तेमाल करेंगे, ये जो मुबकरा है इसे बखूर बोलते हैं, इस बखूर को जब भी आप इस्तेमाल करेंगे तो आप चारकोल साइड में रखें और इसके साइड में रखें दखून यानी कि ऊद वुड, जो भी फ्रेग्रेंस होगी आप उसे उसके साइड में रखेंगे। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा चलेगा, आपको, आपको मतलब फ्रेग्रेंस भी आएगी और काम भी करेगा और आपको अच्छा भी लगेगा। तो ये थी आज की जानकारी बखूर के ऊपर। और अगली वीडियो में आपके लिए इसी तरह से फ्रेगरेंस के रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें, कुछ और भी अगर आपको जानना है तो बहुत जल्दी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी वीडियोस लेके आऊँगा। और मुझे बताइएगा कि आज की जानकारी आपको कैसी लगी है, जो मैंने आपको बताया है, इस ट्रिक को इस्तेमाल कीजिए, फिर बताइए कि आपका प्रोडक्ट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर आपको इसके अंदर कुछ और भी चेंजेस चाहिए होंगे, कुछ और भी मतलब यानी कि टेक्निकल कुछ और भी जानना है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपकी वहाँ पूरी हेल्प करूँगा। तो बताना कि मैंने जो आपको बताया इस तरीके से आप प्लीज़ आप ऐसे यूज़ करना। हम हर क्लाइंट को यही बताते हैं कि सर आप प्रोडक्ट ऐसे यूज़ कीजिए और आप देखें फिर रिजल्ट कैसे आता है, तो 100% रिजल्ट आएगा। आप प्रोडक्ट को बिल्कुल जैसे मैंने बताया इस तरीके से इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। तो आगे फिर आपको कुछ और नई जानकारी चाहिए होगी तो मैं डेफिनेटली आपके लिए इस तरह का वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और अगली वीडियो के लिए चैनल को लाइक भी करना, शेयर भी करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। और तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। नमस्कार।